चुनाव के नतीजे आने के बाद हार का दोश ईवियम के मत्थे डालने की परंपरा पुरानी रही है जब जब ईवियम का जिक्र होता है तब तब लालू प्रसाद यादव का वो वक्त यार आ जाता है जब उन्होंने कहा था कि बैलेट वॉक्स से जिन निकलेगा और जिन निकला भी नमस्कार में हुरचाश शर्मोर आप देख रहें नियूस फोनेशन आज लालू प्रसाद यादव का जनम दिन है ऐसे में आपको ईवियम से जुड़ा एक किस्सा सुनाते है अपने घड़ी के सुई को 1995 मिले जाई 90 के दश्रक में लालू प्रसाद यादव को जनता दल से अपने मद्दाताओं की बीच दोबारा जाना था वैसे तो लालू प्रसाद यादव ने लाल कृष्ण आडवानी के रामरत को रोक कर अपनी पूरी ताकत दिखा दी थी और अलसंख्यक समाज में पॉपुलर हो गये थे लेकिन उनके खिलाफ पॉलराइजेशन भी शुरू हो चुका था जिस पार्टी से लालू प्रसाद यादव चुनाव लड़ रहे थे वो जिनता दल भी धड़ों में बढ़ चुका था जिनता दल की धूरी के तौर पर रहे विश्वनात प्रताप सिंग मेंटर के स्तिती में तुन थे लेकिन बहुत सक्रिय नहीं थे लालू प्रसाद यादव राजा साहिब के नाम से मशहूर विश्वनात प्रताप सिंग को पटना ले गए वहां उन्होंने राजा साहिब को एक होटल में ठहराया सुभा शाम दोनों वक्तों उनसे मिलने जाते और सलाह भी लेते थे दरसल जंता दल में एक किबाद एक विभाजन होने से लालू प्रसाद यादव काफी चिंतित थे लेकिन उनकी चिंता और भी बढ़ा दी थी उस वक्त के चुनाव आयुक्त तियन शेशन ने दरसल टीन शेशन को ऐसा लगता था कि बिहार में होने वाले चुनाव में काफी गड़वडिया होती है ऐसे में उन्होंने पूरी तरीके से शिकंजा कस रखा था फिर भी लालू प्रसाद यादव अपनी सभाओं में कहने से बाज नहीं आते थे देखेगा बक्सा से जीन निकलेगा चुनाव में जब नतीजे आये तो वास्तों में जीन लालू प्रसाद यादव की पार्टी के लिए जीत की सौगात लेकर आया उनकी पार्टी को 166 जबकि बीजेपी को 41 और जनता दल से अलग होकर लड़ रही समता पार्टी को साथ सीटों पर ही संतोष करना पड़ा समता पार्टी कभी लालू के ही सहयोगी रहे नितीश कुमार ने जनता दल से अलग होकर बनाई थी उनके साथ जोर्ज फार्नाडिश थे शुरू में पा आप से ही चलती रही लेकिन इस बार के लोक सभाज चुनाव के नतीशे आने के बाद ऐसा कहा जाने लगा कि लालू प्रसाद यादव का जादू अब खत्म हो गया है या फिर ध्वस्त हो गया है इसके साथ ये भी कहा जाने लगा कि अब उनका तंबू उखड गया है और जम किया है लेकिन एक बात तो इस पश्ट है कि कई बार कहने के बाद आखिरकार लालू प्रसाद यादव ने बैलेट बॉक्स से जिन निकाल ही दिया था